Namaskaram. अब हम पढ़ेंगे activity 6.1 10th class biology. Take a potted plant with variegated leaves, कि आप एक गमले वाला पौधा ले लीजिए और ऐसा पौधा, ऐसा प्लांट लेना है जिसमें वेरीगेटेड लीव्स हों। वेरीगेटेड लीव्स का मतलब होता है कई रंगों की पत्ते, जैसे कि जैसे आगे लिख रखा है फॉर एग्जाम्पल मनी प्लांट और क्रोटन्स। कि जैसे कि मनी प्लांट आपने देखा होगा, उसमें ये जो क्रोटन जो प्लांट होते हैं, जैसे मनी प्लांट आपने देखा होगा उसके जो पत्ते होते हैं वो दो रंग वाले होते हैं, एक तो उसमें हरा रंग होता है, एक उसमें वाइट या येलोइश कलर होता है। और एक क्रोटन प्लांट होते हैं, इनके भी पत्ते भी रंग बिरंगे होते हैं, जैसे हरे थोड़े से लाल या हरे थोड़े से वाइट या हरे और थोड़े से येलो, इस तरह के। तो वेरीगेटेड लीव्स होती है ऐसे पत्ते जिसमें ग्रीन कलर के अलावा कोई दूसरा कलर भी प्रेजेंट हो, चाहे वो वाइट हो, चाहे वो येलो हो, चाहे वो ऑरेंज हो, उनको वेरीगेटेड लीव्स कहते हैं। जैसे यहाँ एक डायग्राम में दिखा रखा है, ठीक है। तो यहाँ देखिए ये जो लीफ है ये यहाँ से ग्रीन है कॉर्नर से और बीच में कुछ पोर्शन येलो भी है, तो इसको बोलते हैं वेरीगेटेड लीव्स। तो इस तरह आपने मनी प्लांट का कोई लीफ ले लेना है और मतलब ऐसा प्लांट ले लेना है गमले में लगा हुआ जिसमें वेरीगेटेड लीव्स हों, रंग बिरंगी पत्तियां हों। Keep the plant in a dark room for 3 days so that all the starch gets used up. कि अब आपको उस गमले वाले पौधे को 3 दिनों के लिए अंधेरे वाले कमरे में रखना है, सूर्य के प्रकाश से दूर रखना है। इससे क्या होगा, क्योंकि सनलाइट में ये प्लांट फोटोसिंथेसिस करते हैं और फूड बनाते हैं, स्टार्च बनाते हैं। लेकिन अगर कोई पौधा 3 दिनों तक अंधेरे वाले कमरे में रखा रहा तो उसके अंदर उसको सनलाइट नहीं मिलेगी, जिसकी वजह से उसके अंदर फोटोसिंथेसिस नहीं होगी। अब वो क्या करेगा, जीवित रहने के लिए जो उसने पुरानी फोटोसिंथेसिस की हुई थी, जो उसने पुरानी स्टार्च बनाई हुई थी, वो सारी स्टार्च को यूज कर लेगा। तो 3 दिनों के अंदर अंदर उस प्लांट के अंदर से ज्यादातर स्टार्च जो है वो यूज कर लेगा और फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाएगी, तो उसके अंदर स्टार्च काफी कम हो जाएगी या खत्म हो जाएगी। Now keep the plant in sunlight for about 6 hours. अब उस प्लांट को जिसको आपने 3 दिनों के लिए अंधेरे वाले कमरे में रखा हुआ था, उस प्लांट को बाहर निकालिए और 6 घंटे के लिए उसको धूप में रख दीजिए।
तो अब धूप में रखोगे तो क्या होगा, फोटोसिंथेसिस स्टार्ट हो जाएगी। Pluck a leaf from the plant. अब छह घंटे बाद उस पौधे के अंदर से एक पत्ता तोड़ लीजिए। Mark the green areas in it and trace them on a sheet of paper. तो आप, आप क्या कीजिए, उस पत्ते का एक डायग्राम बनाइए कागज के ऊपर और उसमें वो डायग्राम में बनाइए कि उसमें से कौन सा पोर्शन तो ग्रीन है और कौन सा येलो या वाइट है, उसकी ट्रेसिंग कर लीजिए, यानी उसका एक उसके जैसा सेम डायग्राम बना लीजिए, क्योंकि लास्ट में आपको कंपेयर करना पड़ेगा कि कलर में कहाँ कहाँ चेंज आया है। तो आप एक कागज के कागज के ऊपर उस लीफ जैसा ही एक डायग्राम बना लीजिए और उसमें ड्रॉ कर दीजिए कि कौन सा पोर्शन ग्रीन है और कौन सा पोर्शन वाइट है। Dip the leaf in boiling water for a few minutes. अब उस पत्ते को क्या कीजिए, आप उबलते हुए पानी में कुछ मिनट के लिए डाल दीजिए, पाँच मिनट के लिए या ऐसे ही कुछ मिनट के लिए आप उस लीफ को उबलते हुए पानी में डाल दीजिए। After this immerse it in a beaker containing alcohol. तो अब आप उसको उबलते हुए पानी में से निकालिए पत्ते को और उसको आप ऐसे बीकर में डाल दीजिए जिसमें अल्कोहल होता है। यह अल्कोहल आपको केमिस्ट्री लैब से मिल जाती है, ज़्यादातर इथाइल अल्कोहल होती है, ठीक है। तो ये वो वाली अल्कोहल नहीं है जो पीने वाली है, ये थोड़ी ये स्पेशल होती है, इसको ड्रिंकिंग में यूज नहीं करते, इसको एक्सपेरिमेंट्स में यूज करते हैं, ठीक है। तो ये आपको केमिस्ट्री लैब से मिल जाएगी या बायोलॉजी लैब में भी मिल जाएगी। तो आप अब, अब आप उस पत्ते को क्या करो, जिसको आपने बॉइलिंग वाटर में डाला था, उसको अब आप एक बीकर में रख दीजिए जिसके अंदर क्या है, अल्कोहल है। Carefully place the above beaker in a water bath and heat till the alcohol begins to boil. अब आप क्या कीजिए, इस बीकर को जिसके अंदर अल्कोहल थी और जिसके अंदर आपने लीफ डाली हुई है, इसको आप वाटर बाथ में रख दीजिए। वाटर बाथ क्या होती है, ये कुछ कुछ एक कटोरे जैसी, कटोरा जैसा होता है मेटल का, जिसके अंदर पानी रख देते हैं और फिर उस पानी को गर्म करते हैं और उसके अंदर कोई चीज रख देते हैं। तो क्या, यानी क्या करना है आपने, वाटर बाथ के अंदर बीकर को रख देना है, जिस बीकर के अंदर अल्कोहल भी है और उसके अंदर लीफ भी है। मैं इसको डायग्राम से समझाता हूँ। देखिए, ये मैंने एक सिंपल सा डायग्राम बनाने की कोशिश की है। ये है वाटर बाथ, ठीक है। ये एक वाटर बाथ है, कटोरे जैसा होता है जो मेटल का बना होता है। ये है वाटर बाथ, इसके अंदर क्या है, पानी भर देते हैं और नीचे से इसको गर्म करते हैं, बर्नर पे रख देते हैं, गैस बर्नर पे, और इसको गर्म करते हैं। इसके अंदर आपने वो बीकर रख रखा है, बीकर के अंदर लीफ है और बीकर के अंदर क्या है, ये लीफ अल्कोहल में डुबा रखी है, तो ये बीकर के अंदर अल्कोहल भी है, ठीक है। लेकिन अल्कोहल हमने डायरेक्ट पानी में नहीं डाल रखी, बीकर के अंदर है, ठीक है। अब इसको आप वाटर बाथ को हीट करोगे, जिससे क्या है, वो अब वाटर, वाटर बाथ में पानी है, ठीक है, यहाँ पर बाहर भी पानी है, देखो वाटर बाथ के अंदर भी पानी है, ठीक है, उसके अंदर बीकर रखा है, बीकर के अंदर अल्कोहल है और उसमें वो लीफ भी है। तो अब आप इसको हीट करोगे वाटर बाथ को, जिससे क्या है, पानी गर्म होगा, पानी गर्म होने से क्या है, अल्कोहल गर्म होने लगेगी। और इसको तब तक हीट करना है जब ये अल्कोहल बॉयल करने लग जाए, उबलने लग जाए। जैसे ही ये अल्कोहल उबलने लग जाएगी तो अब आपको गैस को बंद कर देना है। देखिए यहाँ यही लिखा हुआ है, carefully place the above beaker in a water bath and heat till the alcohol begins to boil. कि आप सावधानी पूर्वक उस बीकर को वाटर बाथ में रख दीजिए और उसको तब तक गर्म कीजिए जब ये अल्कोहल उबलने लग जाए। What happens to the colour of the leaf? अब जब अल्कोहल उबलने लग जाएगी तो अल्कोहल के अंदर जो लीफ है उसका कलर कैसा हो जाएगा? तो देखोगे आप, पहले तो उसका कलर कैसा था, ग्रीन ग्रीन कलर था, लेकिन आप बाद में देखोगे कि उसका ग्रीन कलर लॉस्ट हो जाता है और वो लीफ जो है ब्राउनिश कलर की हो जाती है, यानी कि वो कलरलेस हो जाती है, उसका ग्रीन कलर, अ, रिड्यूस हो जाता है, कम हो जाता है, ग्रीन कलर उसका गायब हो जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अल्कोहल जब गर्म करते हैं तो जो सेल्स होती हैं लीफ की, उनके उनके मेम्ब्रेन डैमेज हो जाती है, उनके अंदर जो क्लोरोप्लास्ट है वो डैमेज हो जाता है, ठीक है। अब क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्लोरोफिल होता है जो ग्रीन कलर का होता है, वो क्लोरोफिल बाहर निकल जाता है सेल्स के अंदर से, जिसकी वजह से पत्तों का जो सेल्स हैं उनका ग्रीन कलर बाहर निकल जाता है, इसकी वजह से वो ग्रीन कलर उनसे लॉस्ट हो जाता है। तो जो आप पत्ता डालोगे, लीफ डालोगे, वो ग्रीन कलर उसका लॉस्ट हो जाएगा, लूज हो जाएगा, वो कलरलेस हो जाती है। What is the colour of the solution? और सॉल्यूशन का कलर कैसा बन जाएगा? देखो पह-, हमने क्या डाल रखा है सॉल्यूशन में, इथाइल अल्कोहल डाल रखी है, अल्कोहल डाल रखी है। तो अल्कोहल का जो कल वो होता है, अल्कोहल कलरलेस होती है, वाटर जैसी होती है। लेकिन अब क्या है, जब आप उसको बॉईल करोगे लीफ को, तो क्या होगा, लीफ का ग्रीन कलर बाहर निकल करके अल्कोहल में आ जाएगा। तो अब अल्कोहल का कलर हो जाएगा ग्रीन।
लीफ का कलर, लीफ हो जाएगी कलरलेस और अल्कोहल जो है, सॉल्यूशन जो है वो हो जाएगा ग्रीनिश कलर का। ठीक है, इसमें जो अल्कोहल है वो हमने बॉइलिंग उसके वाटर बाथ में क्यों, देखो बीकर को हमने वाटर बाथ में डाल रखा है, हम डायरेक्ट भी बीकर को गर्म कर सकते थे, अल्कोहल को डायरेक्ट भी बॉईल कर सकते थे, लेकिन ऐसा इसलिए नहीं करते क्योंकि अल्कोहल जो है वो इनफ्लेमेबल हो जाती है, इनफ्लेमेबल होती है, आग पकड़ जाती है। तो अगर आप बीकर, अल्कोहल वाले बीकर को डायरेक्ट बर्नर पे हीट करोगे तो अल्कोहल में आग लग जाएगी, जिससे एक्सपेरिमेंट ही सारा खराब हो जाएगा। तो इससे बचने के लिए क्या करते हैं, अल्कोहल वाले बीकर को वाटर बाथ में रखते हैं, जिससे पहले वाटर गर्म होता है, फिर अल्कोहल गर्म होती है, फिर बॉयल होती है। ऐसा करने से आग लगने का खतरा कम हो जाता है। Now dip the leaf in a dilute solution of iodine for a few minutes. अब आप क्या करो, उस अल्कोहल में से उस लीफ को निकाल लो जिसका जो कलरलेस हो चुकी है। अब उसको क्या करो, आप आयोडीन सॉल्यूशन में डालो, डाइल्यूट सॉल्यूशन ऑफ आयोडीन। ठीक है, ये हल ब्राउनिश कलर का सॉल्यूशन मिलेगा आपको, येलोइश ब्राउनिश कलर का, येलो और ब्राउन कलर का सॉल्यूशन मिलेगा लैब में। इसमें आपने उस लीफ को डाल देना है और कुछ मिनट तक के लिए रख के रखना है। Take out the leaf and rinse off the iodine solution. अब आपने क्या करना है, उस में से आयोडीन सॉल्यूशन में से उस लीफ को बाहर निकालो और आयोडीन सॉल्यूशन को थोड़ा साफ कर लो, उसको, उस पत्ते को थोड़ा साफ कर लो। Observe the colour of the leaf and compare this with the tracing of the leaf done in the beginning. तो अब आप क्या करो, अब आपको उस लीफ के कलर को कंपेयर करना है कि पहले वो लीफ कैसी थी और बाद में कैसी हो गई है। तो क्या देखोगे आप, वो जो लीफ है उसमें से कुछ कुछ एरिया जो है वो डीप ब्लू कलर का हो जाएगा। कैसा? Deep blue colour. अब आपको उस लीफ को पुराने वाले जो आपने ड्राइंग बनाई थी कागज पे उसके साथ कंपेयर करना है। जैसे यहाँ डायग्राम में दिखा रखा है कैसे, देखो ये बिफोर और ये आफ्टर, बिफोर और ये आफ्टर। तो देखो पहले आप क्या देखोगे कि जो पोर्शन पहले ग्रीन थे वो पोर्शन अब डीप ब्लू कलर के हो चुके हैं। हल्का ब्लैकिश लगेगा आपको, ब्लैकिश और डीप ब्लू कलर। और जो पहले येलो थे वो तो अब भी येलो ही है, उसमें तो कोई डिफरेंस नहीं हुआ। लेकिन पहले लीफ का जो हिस्सा ग्रीन था वो हिस्सा अब डीप ब्लू कलर हो चुका है, लेकिन पहले जो हिस्सा येलो या वाइट था वो डीप ब्लू कलर नहीं हुआ है। तो सिर्फ ग्रीन वाले कलर, कलर्ड पोर्शन लीफ का वो अब डीप ब्लू कलर में कन्वर्ट हो चुका है।
What can you conclude about the presence of starch in various areas of the leaf? तो अब आप इससे क्या समझे आप कि लीफ के अंदर कहाँ कहाँ पर स्टार्च है और ये ऐसा हुआ क्यों? देखिए ऐसा हुआ क्यों, आ, इसको हम कागज पे करते हैं। देखिए जो स्टार्च होती है, जो स्टार्च होती है वो जब आयोडीन सॉल्यूशन से रिएक्ट करती है, देखिए जो स्टार्च है जब वो आयोडीन सॉल्यूशन से रिएक्ट करती है तो वो डीप ब्लू कलर का कंपाउंड बनाती है, डीप ब्लू कलर देती है फिर वो, ठीक है। तो जो लीफ था उसके अंदर डीप ब्लू कलर कहाँ मिलेगा, जहां पर स्टार्च होगी तभी तो मिलेगा। तो हुआ क्या यहाँ पर, जो ये लीफ थी हमारी, जो ये ग्रीन पोर्शन था, इसके अंदर क्या था, क्लोरोफिल था। इसके अंदर क्या था, क्लोरोफिल था, तभी तो ये ग्रीन पोर्शन है। और जो येलो या व्हाइट पोर्शन था इसमें क्लोरोफिल नहीं था, इसलिए ग्रीन नहीं है। तो जो ये ग्रीन पोर्शन था इसी में क्लोरोफिल था। तो जब आपने इसको छह घंटे के लिए प्लांट को धूप में रखा था तो इसमें क्या हुई, फोटोसिंथेसिस हुई, और यहाँ पर क्लोरोफिल नहीं था तो यहाँ पर फोटोसिंथेसिस नहीं हुई। तो जब प्लांट फोटोसिंथेसिस करता है तो वो फूड बनाता है और स्टार्च बना लेता है, उस फूड को स्टार्च के रूप में स्टोर कर लेता है, कन्वर्ट कर लेता है। तो अब जो लीफ का पोर्शन ग्रीन था उसी के अंदर क्लोरोफिल था और उसी के अंदर फोटोसिंथेसिस हुई और उसी के अंदर स्टार्च बना। येलो वाले पोर्शन में ना क्लोरोफिल था, ना फोटोसिंथेसिस हुई, ना इसमें स्टार्च बना। अब जब इस लीफ को आपने क्या किया, आयोडीन सॉल्यूशन में डाला, तो आयोडीन क्या करता है, स्टार्च के साथ रिएक्ट करके डीप ब्लू कलर देता है। तो वो वाले हिस्से जो पहले ग्रीन थे, देखो वो वाले हिस्से जो पहले ग्रीन थे उन्हीं के अंदर क्या हुआ, डीप ब्लू कलर आ गया। लेकिन जो पोर्शन पहले येलो थे उनके अंदर डीप ब्लू कलर नहीं आया, ठीक है। तो इससे क्या हुआ, इससे पता चलता है कि क्लोरोफिल जो है वो फोटोसिंथेसिस के लिए इंपॉर्टेंट है, नेसेसरी है। क्योंकि देखो येलो पोर्शन में क्लोरोफिल नहीं था, इसलिए वहां फोटोसिंथेसिस नहीं हुई, इसलिए वहां स्टार्च नहीं बना, इसलिए वहां पर आयोडीन सॉल्यूशन से डीप ब्लू कलर भी नहीं आया। लेकिन जो ग्रीन पोर्शन था उसमें क्लोरोफिल था, इसलिए वहां पर फोटोसिंथेसिस हुई और इसलिए वहां पर स्टार्च बना, और इसलिए वहां पर स्टार्च था तो आयोडीन के साथ वही वाले पोर्शन ने डीप ब्लू कलर दिया। आया समझ में? ये एक्टिविटी हमें समझाती है कि फोटोसिंथेसिस के लिए क्लोरोफिल नेसेसरी है, क्लोरोफिल जरूरी है।
देखो एक बार और हम बात करते हैं कैसे। लीफ था, लीफ के अंदर कुछ पोर्शन ग्रीन थे, कुछ येलो थे। ग्रीन पोर्शन इसलिए थे क्योंकि वहां पर क्लोरोफिल था, येलो पोर्शन इसलिए थे क्योंकि वहां पर क्लोरोफिल नहीं था। अगर क्लोरोफिल होता तो वो ग्रीन होते, इसलिए वहां पर ग्रीन कलर नहीं था। अब क्या हुआ, फोटोसिंथेसिस कहाँ हुई? जहां पर ग्रीन कलर था। फोटोसिंथेसिस वहां हुई जहां पर क्लोरोफिल था। अब यहां पर फोटोसिंथेसिस हुई, इसलिए यहीं पर फूड बना, इसलिए यहीं पर स्टार्च बना। तो जब इस लीफ को हमने आयोडीन सॉल्यूशन में डाला तो क्या हुआ, जिस पोर्शन के अंदर स्टार्च बना था वही वाला पोर्शन आयोडीन के साथ रिएक्ट करके डीप ब्लू कलर में कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन जिस पोर्शन में ग्रीन कलर नहीं था वहां पर कोई स्टार्च नहीं बनी और वहां पर कोई डीप ब्लू कलर नहीं आया। ठीक है, तो इसमें यही यही बात लास्ट के क्वेश्चन में कही गई है। What can you conclude about the presence of starch in various areas of the leaf, कि आप अब क्या निष्कर्ष, क्या रिजल्ट निकालोगे कि स्टार्च जो है वो पत्ते के कौन से हिस्सों में है। तो स्टार्च पत्ते के उसी हिस्सों में है जो हरे हैं। और क्यों है? क्योंकि हरे हिस्से में क्लोरोफिल है और क्लोरोफिल फोटोसिंथेसिस के लिए जरूरी होता है। फोटोसिंथेसिस से फूड बनता है, उसी से स्टार्च बनती है। तो इस एक्टिविटी में, activity 6.1 में ये हमें सिखाती है कि फोटोसिंथेसिस के लिए क्लोरोफिल इज नेसेसरी। तो आया आपके समझ में? ये थी हमारी activity 6.1। मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इस एक्टिविटी को अपनी ncert बुक से जरूर पढ़िएगा। मैं एक रिक्वेस्ट और करना चाहता हूं कि आप अपने घर की छत पर या किसी जगह पर पक्षियों के लिए दाना व पानी जरूर रखिएगा। मिलेंगे अगली क्लास में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्टडी जॉयफुली एंड Namaskaram.